एप्लीकेशन से लोन लिया है तो एप्लीकेशन के जाल में फंसने से बचें। जो ये तुरंत लोन देने वाली एप्लीकेशन चल रही हैं, ज़्यादातर फर्जी हैं, ज़्यादातर फ्रॉड हैं। चाइना के माध्यम से, बाकी अलग अलग देशों के माध्यम से भारत को गुलाम बनाने का, भारत के आम जनता को लूटने का काम चल रहा है। कैसे फंसाती है वो बताऊँगा और कैसे बचना है वो भी बताऊँगा मैं आपको। अभी बीबीसी ने भी इस पे डॉक्यूमेंट्री किया, पूरा विस्तार से बात की किस तरह से फंसाया जाता है। आपके पास एक मैसेज आता है, उसमें लिखता है, लिखा होता है आपको इजी लोन चाहिए, बिना किसी डॉक्यूमेंट के, बिना किसी कोलेट्रल के तुरंत लोन मिल जाएगा आपके आधार कार्ड के आधार पर, आपकी आईडी के आधार पर, आपके मोबाइल नंबर के आधार पर। आपको लगता है मुझे ज़रूरत तो है ही, मैं चुका दूँगा। उनका रेट ऑफ़ इंटरेस्ट बहुत कम होता है, दिखाते हैं कि बहुत कम है, दो परसेंट तीन परसेंट इंटरेस्ट पे मिल जाएगा आपको। आपको लगता है चलो मैं चुका दूँगा। अब आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हैं। एप्लीकेशन डाउनलोड करते समय वो आपके कॉन्टैक्ट्स की, आपके फोटोग्राफ की, आपकी गैलरी की, आपकी वीडियोस की, सबकी एक्सेस मांग लेता है और अब आपको लोन मिल जाता है। तुरंत आपके अकाउंट में आपने आपका अकाउंट डिटेल डाला, आपके अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर दिया। आपको लगता है इजी हो गया, दस हज़ार रुपए लिए, ग्यारह हज़ार रुपए देने एक हफ़्ते में। बंदे को लगता है चलो ठीक है यार, मेरा हज़ार रुपए एक्स्ट्रा जाएगा, मेरा काम तो हो जाएगा, मैं जहाँ पैसा देना चाहता हूँ वहाँ पैसा तो चला जाएगा। यहाँ तक तो नॉर्मल रहता है। अब ये जाल में फंसाते कैसे हैं? आपने दस हज़ार रुपए का ग्यारह हज़ार दे भी दिया, जो कि बहुत ज़्यादा है, दस प्रतिशत वीकली इंटरेस्ट है, यानी मंथली चालीस परसेंट है, जो कि आरबीआई की गाइडलाइंस का खुला उल्लंघन है। आरबीआई कहता है दो प्रतिशत मासिक या सालाना चौबीस प्रतिशत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लिया जा सकता, यहाँ आपसे चालीस परसेंट लिया जा रहा है। फिर फ़ाइल चार्ज दिया जाता है कि आपको पहली फ़ाइल चार्ज देना पड़ेगा क्योंकि आपका लोन डिसबर्सल होगा, तो आपको पांच सौ रुपए, हजार रुपए फ़ाइल चार्ज के नाम से ले लिए जाते हैं। अब अगर आप लोन नहीं चुका पाते हैं तो आपको फोन आना शुरू होता है, भाई आपको सात दिन में देने थे, आप नहीं दे पा रहे हैं, आप एक काम करिए, आपको एक और लोन कर देते हैं। अब क्या होगा, अब आपने ग्यारह हजार रुपए का लोन लिया था, दस हजार का लोन लिया था, ग्यारह हजार देने थे और साढ़े नौ हजार आपको मिला क्योंकि पांच सौ फ़ाइल चार्ज काट लिया गया। अब वो आपको लोन कितना हो गया, अब आपको ग्यारह हजार देने, साढ़े नौ हजार यानी पंद्रह सौ एक्स्ट्रा देने थे। अब ये आपसे फिर फ़ाइल चार्ज लेंगे पांच सौ रुपए, फिर आपसे हजार रुपए एक्स्ट्रा लेंगे और फिर ये आपको साढ़े नौ हजार रुपए देंगे और आपका लोन आपके अकाउंट में कुछ आया नहीं और आपसे आउटस्टैंडिंग मांगेंगे ग्यारह हजार रुपए की, ग्यारह हजार रुपए दे दीजिए और ग्यारह हजार रुपए पे इंटरेस्ट लगाएँगे, वो इंटरेस्ट भी मांगेंगे आपसे। तो आहिस्ता आहिस्ता जाल में फंसता चला जाता है व्यक्ति। और कई लोग क्या करते हैं, एक ऐप से लोन लिया, फिर दूसरे को दे दिया, दूसरे से लिया, तीसरे को दे दिया, वो अमाउंट बढ़ता चला जाता है। दस हजार रुपए लिया था, वो करते करते ग्यारह हजार, बारह हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार, पचास हजार, एक लाख कब हो गया पता नहीं चलता। और जब आप लोन चुका भी देते हैं, कई जगह देखा गया लोन चुकाने के बाद भी, मानो आपने दस हजार रुपए लिए, ग्यारह हजार दे भी दिए, तो भी क्या करेंगे, दस पंद्रह बीस दिन बाद फिर आपके अकाउंट में पैसा डाल देंगे। आप कहेंगे मैंने तो नहीं मांगा था, नहीं नहीं सर वो अब तो हो गया, अब आप ग्यारह हजार रुपए जमा कराइए। अब आप कहते हो नहीं मेरे को तो नहीं चाहिए था, आप वापस ले लो। कहते नहीं अब कुछ नहीं हो सकता है, और अगर नहीं देंगे आप तो हम आपके रिश्तेदारों को परेशान करेंगे, आपकी सारी फोटोग्राफ हमारे पास है, फेक फोटोग्राफ बनाएँगे। एक महिला की न्यूड फ़ोटो बना दी गई, न्यूड फ़ोटो में उसका चेहरा लगा दिया गया, उसके सारे रिश्तेदारों को, बॉस को, सब जगह, क्योंकि सारे कॉन्टेक्ट नंबर हम सेव करते हैं। तो इस तरह के जालसाजी चल रही है और आरबीआई ने सख्ती की है, बहुत सारे एप्लीकेशन को बंद किया है, लेकिन ये एप्लीकेशन नए नाम से आ जाती है। अभी तो वैसे बंद कर दिया गया है, आरबीआई ने सख्त इंस्ट्रक्शन दे दी है गूगल प्ले स्टोर को भी और एप्पल स्टोर को भी कि ऐसे कोई भी एप्लीकेशन जो तुरंत लोन देने का काम करते हैं, इन सबको बैन किया जाए। लेकिन अगर मान लीजिए आप फंस गए, मान लीजिए आपने लोन लिया, अब आपको ब्लैकमेल कर रहा है, परेशान कर रहा है, डरने घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप तुरंत पुलिस में कंप्लेंट करिए, इसकी जानकारी पुलिस को दीजिए। अगर आपकी फर्जी फ़ोटो बनाई गई है, आपको ब्लैकमेल किया जा रहा है, आपके रिश्तेदारों को कॉल किया जा रहा है, सीधा सीधा ब्लैकमेलिंग है, ये अपराध है और उस व्यक्ति को सजा मिलेगी। आपकी मानहानि करने का अधिकार किसी को नहीं है। अपने अधिकारों को जानिए, एक जागरूक नागरिक बनिए। कोई भी आपकी मानहानि नहीं कर सकता, कोई भी आपको अपमानित नहीं कर सकता। लोन लेने का अर्थ ये नहीं है कि कोई आपको अपमानित करेगा, लोन लेने का मतलब गुलाम बना लेना नहीं है। भारत के संविधान के हिसाब से ना तो लोन लेना अपराध है और यदि आप समय पर लोन नहीं चुका पा रहे हैं, ये भी अपराध नहीं है। अपने आप को अपराधी मत मानिए, अपने आप को दोषी मत मानिए। यदि आप अपने आप को अपराधी मानेंगे, दोषी मानेंगे, तो आप उससे छुपेंगे, आप उनकी धमकियों में आ जाएँगे और फिर वो वो इस तरह के जाल में फंसाते रहेंगे, आपको लूटते रहेंगे। आम जनता को लूटा जा रहा है। बस एक मैसेज के माध्यम से कि आपको वर्क फ्रॉम होम मिल जाएगा, आपको इजी लोन मिल जाएगा, सिर्फ़ एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। वो एप्लीकेशन डाउनलोड करने का मतलब आपके फ़ोन का सारा डाटा ले लेते हैं। ऐसे एप्लीकेशन से बचिए। फिर भी अगर फंस गए तो पुलिस में जाइए, पुलिस में कंप्लेंट करिए, इनके ऊपर सख्त एक्शन होना ज़रूरी है। अगर आप चुप बैठे रहेंगे, डरते रहेंगे, पैसा देते रहेंगे, ये आपसे पैसा ऐंठते रहेंगे या आपको कंगाल कर देंगे साहब। आप कभी इस जाल से बाहर नहीं निकल पाएँगे। अगर निकलना है तो खुलकर बोलना पड़ेगा, सामने आना पड़ेगा। और यदि आप में से किसी साथ भी ऐसा हुआ है, एप्लीकेशन के माध्यम से आपको फंसाया गया, आपके साथ गलत किया गया, तो कमेंट बॉक्स में उसकी जानकारी दीजिए, लोगों को भी पता चले, लोग भी जागरूक बन पाए, लोग भी अलर्ट हो पाए।